Hello guys, welcome to our new video. ये वीडियो बहुत दिनों के बाद आ रही है आ, क्योंकि हमारा एडमिशन हो चुका था पुणे में, तो हम उतने दिन से उधर थे, तो अभी नासिक आ चुके हैं और हमने Laptop ले लिया है एक नया, जो कि lenovo का है, ideapad 3 है ये मॉडल, और ये आई फाइव वाला जनरेशन है इसका। आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है इसमें। और भी बाकी डिटेल्स आपको वीडियो में आगे चलते हुए बताएंगे, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना ना भूलें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस अभी बॉक्स को खोल लेते हैं और देखते हैं कैसा है ये Laptop. तो ये Laptop हमने जो लिया है वो 15.6 इंचेस का है। हम इसको खोल लिया यहाँ पे। बॉक्स खुल चुका है और अगर हम इसको बाहर निकालते हैं तो ये हमको मिलता है हमारा मेन प्रोडक्ट Laptop, और इसके साइड में जो कंपोनेंट मिलता है वो है हमारा चार्जर। तो गाइस ये इसका एडेप्टर है, पहले इसको देख लेते हैं, फिर बाद में मेन प्रोडक्ट की ओर बढ़ेंगे हम। तो ये देखिए ये कुछ आ, ऐसा एडेप्टर है जो कि बहुत ही कॉम्पैक्ट लग रहा है। तो इस तरीके का कुछ ये एडेप्टर है और इसके साथ आपको वारंटी कार्ड और यूज़र मैनुअल जो हर एक चीज़ के साथ मिलता है वो भी मिल रहा है। तो इसको साइड में रख देंगे। अभी मेन प्रोडक्ट हमारा देखते हैं जो कि है Laptop. तो इसका कलर जो है वो स्पेस ग्रे कलर है, तो अभी इसको भी निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का है ये Laptop. तो गाइस जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था, इसका कलर जो है वो स्पेस ग्रे कलर है और इसकी एक थोड़ी सी मतलब कौन है इसका आ, कि इसमें आपको पूरा प्लास्टिक बॉडी मिल जाएगा, तो वो थोड़ी सी एक दिक्कत की बात है। बाकी यहाँ पे आपको इसकी ब्रांडिंग मिल जाएगी lenovo की। और इसको खोल के देखते हैं हम, यहाँ से खुलता है ये, तो पहले इसको निकाल लेते हैं। और ये देखिए गाइस यहाँ पे इसका आपको एक और बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको camera शटर मिल जाता है। पहले इसका स्टिकर निकाल देते हैं हम। ये देखिए यहाँ पे यह जो सेंटर में आपको दिख रहा है वो camera है, और यहाँ पे ऊपर की तरफ ये जो है ये इसका शटर है, इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो गाइस प्राइवेसी की भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपको camera बंद चालू जब भी करना है आप ऑन कर सकते हैं, या फिर आपको नहीं चाहिए तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। यहाँ पे इसका आपको माउस पैड मिल जाएगा यहाँ पे, और ये देखिए ये इसका कीबोर्ड है। तो इसमें आपको गाइस जैसे कि हमने पहले भी बताया था, इसमें आपको इंटेल का कोर आई फाइव टेन जनरेशन वाला प्रोसेसर मिल जाएगा और एनवीडिया का दो जी बी का ग्राफिक कार्ड भी मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। और बाकी इसके कीबोर्ड की बात करें तो ये देखिए ऐसा कुछ कीबोर्ड है, इसको हम बजा के भी देख लेते हैं। एक मिनट, हम आपका हमारा माइक निकालते हैं, ए एस एम आर थोड़ा ट्राई करके देखते हैं।
तो ऐसी कुछ क्लिकिंग साउंड है। तो गाइस अभी इसके पोर्ट्स की बात कर लेते हैं। तो पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको ये देखिए, ये एक पोर्ट है, ये चार्जिंग का पोर्ट मिल जाएगा। फिर यहाँ पे आपको एच डी एम आई का पोर्ट मिल जाएगा, तीन यू एस बी के पोर्ट मिल जाएंगे, यहाँ पे एक पावर ऑन ऑफ की वो लाइट मिल जाएगी आपको। तो गाइस इस साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको ये हेडफोन जैक मिल जाएगा और यहाँ पे एक एस डी कार्ड स्लॉट मिल जाएगा। तो गाइस हमने इसको पूरा सेटअप कर लिया यहाँ पे और कुछ ऐसा है इसका इंटरफेस। तो इसका जो डिस्प्ले है वो पूरा 15.6 इंचेस का डिस्प्ले है और हम इसकी विड्थ आपको बता देते हैं तो विड्थ इसकी है 19.9 mm और इसमें आपको विंडोज़ का जो लेटेस्ट वर्जन है जो कि 11 है वो देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं विंडोज़ 11 है इसमें। तो गाइज़ अभी हम इसकी एक वीडियो चला के देख लेंगे, इसकी जो डिस्प्ले की क्वालिटी है आ, वो भी देख लेंगे एक बार। तो ये देखिए कुछ ऐसा है, जैसा कि हमने आपको बताया था फुल एच डी है इसका डिस्प्ले, तो उसके हिसाब से तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दिख रही है क्वालिटी इसकी। और फिर अभी हम इस पर एक गाना भी प्ले करके रखेंगे, देखेंगे, क्योंकि इसमें लिखा है डॉल्बी एटमॉस है इसमें, मतलब डॉल्बी ऑडियो है, तो अभी हम उसको भी प्ले करके देखते हैं। तो गाइस अभी हम इस पर एक एन सी एस का गाना भी प्ले करके देख लेंगे। तो ये इसकी 50 पे वॉल्यूम है, तो अभी हम इसको बढ़ा के देखते हैं। ये इसकी 100 पे वॉल्यूम है अभी। लग तो बहुत ही बेहतरीन रहा है, आपको नहीं समझ रहा होगा पर ऐसे लाइव सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, सच्ची में डॉल्बी लग रहा है ये, मतलब दम है इसमें तो। तो भाई ये इसकी 100 पे वॉल्यूम है और आप सुन सकते हैं, ऐसा कुछ इसमें गाना सुना जा रहा है। तो अच्छी है इसकी वॉल्यूम, पूरा डॉल्बी एटमॉस का फील आ रहा है। तो गाइस इसके कुछ और स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसकी जो बैटरी लाइफ है वो है 45 वैट आवर और इसकी जो बैटरी लाइफ इन्होंने क्लेम की है वो आठ घंटे तक चल जाएगी ऐसा बोला है, पर ये चार से पाँच घंटे चल जाएगी। और इसमें रैपिड चार्ज का ऑप्शन मिल जाता है आपको, इसमें 80 परसेंट आपका वन आवर में हो जाएगा ऐसा कंपनी क्लेम करती है। हमने अभी तक फुल चार्ज करके देखा नहीं है तो हम उसके बारे में इतना आपको बता नहीं सकते। और इसका जो camera है वो एच डी है, सेवन ट्वेंटी पी पे ये camera फ़ोटोज़ ले सकता है, या फिर आप जो भी मीटिंग अटेंड करेंगे वो सेवन ट्वेंटी पी पे आप कर सकते हैं। और वन मेगापिक्सल का इसका camera मिलता है आपको, जो कि थोड़ा सा कम है पर चल जाएगा आपको मीटिंग ही अटेंड करनी है। तो गाइस इसकी ऑडियो की बात करें तो जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दी इसकी ऑडियो, तो इसमें स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं और डॉल्बी ऑडियो है इसमें। और इसकी वारंटी की बात करें तो इस पे आपको दो साल की वारंटी मिल मिल जाती है। और आपको इसको अगर एक्सटेंड करना है तो आप इनकी वेबसाइट पे जाके lenovo की इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं इस वारंटी को।
तो गाइज़ अभी लास्ट बात करें कि आपको इसे लेना चाहिए या नहीं, तो अगर आपका बजट फिफ्टी थाउजेंड तक का है, इसकी एम आर पी है सेवेंटी थाउजेंड तक की, और अगर आपका बजट फिफ्टी थाउजेंड तक का है तो आप इसको ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। आ, इस प्राइस पॉइंट पे ये अच्छा फीचर्स दे रहा है आपको। और अगर आपको थोड़ा ग्राफिक कार्ड ऊपर वाला वेरिएंट चाहिए तो आप दूसरे इसको भी ले सकते हैं, पर अगर आपको ग्राफिक कार्ड की इतनी ज़रूरत नहीं है और आपको ये यूज़ नहीं करना है इतना, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन Laptop है, बस इसमें एक दो ही प्रॉब्लम है, जैसे कि इसकी जो बॉडी है वो प्लास्टिक बिल्ड है तो वो थोड़ी सी प्रॉब्लम है, पर कुछ नहीं, हम इसको चला लेंगे। अभी इतने पैसे में इतना ही मिलेगा, वो वाली बात हो गई है तो। आ, तो बस यार गाइज इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए don't forget to like, share and subscribe to our channel. Bye bye. Laptop पर ना हो कहिए को। और इस साइड में बात करें तो यहाँ पे आपको एक हेडफोन जैक मिल जाएगा और
SD card slot.
सपोर्टेड है। और फिर और क्या।
Coming like a Hellcat.